नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यहाँ पे OFCD के बारे में बात करेंगे। देखिए OFCD का फुल फॉर्म क्या है? तो फुल फॉर्म है आपका optionally fully convertible debentures, ठीक है। इसको भाई आप कह सकते हो कि फुल्ली कन्वर्टेबल Debentures है, फुल्ली कन्वर्टेबल Debentures जिनको आप ऑप्शन की तरह लो। ऑप्शन मतलब कि आप अपने उधार को इक्विटी में बदलना चाहते हो या नहीं बदलना चाहते हो। इसको मैं समझाता हूँ, बहुत ही कम समय में, पांच मिनट में आपको टॉपिक समझ में आ जाएगा। मैंने पहले भी आपको बताया कि जो Debentures होते हैं ये debtinstruments होते हैं। एक चीज होती है उधार देना, एक चीज होती है इक्विटी मतलब पार्टनरशिप लेना। तो Debentures मतलब उधार देना। उधार में मान लो आपने एक लाख रुपए किसी और को दिए और आपको वो एक लाख रुपए फ्यूचर में वापस मिलेंगे और जब तक वापस नहीं मिलने तब तक उसके ऊपर इंटरेस्ट मिलेगा। ये होता है आपका उधार देना। एक चीज होती है इक्विटी खरीदना। तो अगर आप इक्विटी खरीदते हो तो आपको शेयर मिलेंगे, स्टॉक्स मिलेंगे। अगर उन शेयर स्टॉक्स का दाम ऊपर गया तो आप प्रॉफिट कमाओगे और जो समय समय पे वो कंपनी डिविडेंड डिक्लेयर करती है वो आपको मिलेगा। लेकिन प्रॉब्लम ये होती है कि डेप्ट वाले का क्लेम पहले होता है, इक्विटी वाले का क्लेम बाद में होता है। मतलब कंपनी अगर घाटे में पड़ गई, बर्बाद हो गई, उसका लिक्विडेशन हो रहा है, तो उस केस में जिसने उधार दिया है, ठीक है ना, उसका पैसा पहले वापस किया जाएगा, जिसने इक्विटी ली है उसका पैसा बाद में वापस लिया जाएगा। अब यहां पे एक इंस्ट्रूमेंट होता है डिबेंचर, debtinstruments. बहुत अलग-अलग प्रकार के Debentures होते हैं और इन Debentures को कंपनी, एक फर्म इस्तेमाल करती है मार्केट से पैसा उठाने के लिए। तो सिक्योरिटी मार्केट में कंपनियां Debentures को इशू करके, और ये कंपनी एक लिस्टेड कंपनी भी हो सकती है, एक नॉन लिस्टेड कंपनी भी हो सकती है। तो एक कंपनी जिस जो स्टॉक मार्केट में लिस्टेड है, एक जो स्टॉक मार्केट में नहीं लिस्टेड है, ये दोनों प्रकार की कंपनीज OFCDs इशू कर सकती है, बेसिकली Debentures इशू कर सकती हैं और उस Debentures के बेसिस पे मार्केट से पैसा उठा सकती हैं। तो वो Debentures अपने debtinstruments इशू करेंगी, लोग उन debtinstruments में इंस्ट्रूमेंट कर, मतलब इन्वेस्ट करेंगे तो debtinstruments लोगों के पास चले जाएंगे और कंपनी के पास आ जाएगा पैसा। तो ये रही कंपनी, ये रहे लोग। तो लोगों ने कंपनी से debtinstruments लिए और लोगों ने कंपनी को पैसे दिए, मनी दी। बाद में जब debtinstruments का ओवरऑल मैच्योरिटी पीरियड आ जाएगा तो लोग debtinstruments वापस कर देंगे कंपनी को और कंपनी को पैसा भी देना पड़ेगा, उसके साथ साथ इंटरेस्ट भी देना पड़ेगा। बहुत अलग-अलग प्रकार के Debentures होते हैं, redeemable debentures, non redeemable, partially convertible, fully convertible. यहाँ पे इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं आपको optional fully convertible debentures के बारे में बात कर रहा हूँ, चूंकि ये काफी न्यूज में रहते हैं। होता यह है कि जब optionally fully convertible debentures एक कंपनी इशू करती है तो एक लॉक इन पीरियड होता है, दो साल, तीन साल, पांच साल, दस साल, पंद्रह साल, वो अरेंजमेंट में लिखा हुआ होगा। इस लॉक इन पीरियड तक ये जो optional fully convertible debentures हैं इस पे थोड़ा बहुत इंटरेस्ट दिया जाएगा, लेकिन जो प्रिंसिपल अमाउंट है वो लॉक हो जाएगा। तो अगर optional fully convertible debenture मान लो किसी ने पांच साल के लिए खरीदा है पांच लाख रुपए का, तो उस केस में पांच लाख रुपए पांच साल के लिए लॉक हो गए, लेकिन पांच साल के बाद ये पांच लाख वापस करने होंगे। लेकिन पांच साल के बाद जब पांच लाख कंपनी को वापस करने होंगे तो एक ऑप्शन होगा यहाँ पे, किसके पास? उधार देने वाले के पास, optionally fully convertible debenture का। ये ऑप्शन क्या बोलेगा? ये ऑप्शन ये बोलेगा कि भाई ओवरऑल जो उधार आपने दिया है उस उधार को आप इक्विटी में कन्वर्ट कर सकते हैं।
ठीक है, मतलब OFCD के चलते जो debentures आपने, मतलब कंपनी ने मार्केट में इशू किए थे, उन debentures को किसी Investor ने खरीदा था, तो इन्वेस्टर्स के पास वो debt instruments हैं। अगर वो optionallyfullyconvertibledebentures हैं तो उस केस में वो पर्टिकुलर Investor अपने उधार को, जो उसने पैसा दिया है, इन्वेस्ट किया है, उसको इक्विटी में भी बदल सकता है, इन debtinstruments को इक्विटी में बदल सकता है। लेकिन अब आपको समझना पड़ेगा कि इक्विटी में बदलना है तो कितनी इक्विटी मिलेगी उस डेप्ट के बदले, ये डिसाइड कौन करेगा, तो कंपनी डिसाइड करेगी। समझ गए? तो ये रही यहाँ पे कंपनी, ठीक है, ये रहा यहाँ पे Investor, हमारे जैसे लोग, Investor बोल लो, पीपल बोल लो। पांच साल के लिए ओवरऑल कंपनी ने debtinstruments दिए थे Investor को, लोगों को, और अब ये debtinstruments मैच्योर हो गए, optionallyfullyconvertibledebentures मैच्योर हो गए। तो अब इस Investor या फिर लोगों के पास ये ऑप्शन है कि वो इन debtinstruments को शेयर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं, इक्विटी में कन्वर्ट कर सकते हैं। और इक्विटी में कन्वर्ट करेंगे तो कितने डेप्ट के बदले कितनी इक्विटी मिलेगी ये कौन डिसाइड करेगा, तो ये डिसाइड करने की ताकत इस कंपनी के पास होती है। यहाँ पे नेगोशिएशन चलता है। ऑब्वियसली बात है, जो इन्वेस्टर्स हैं, जो आपके लोग हैं, जो कि यहाँ पे अपने इन्वेस्टमेंट को इक्विटी में कन्वर्ट कर रहे हैं, इन्होंने भारी इन्वेस्टमेंट किया होगा कंपनी में, तो कंपनी और इन्वेस्टर्स के बीच में एक अच्छा खासा नेगोशिएशन चलता है और फिर ओवरऑल एक रेट डिसाइड किया जाता है जहां पे उस OFCD को इक्विटी में कन्वर्ट कर दिया जाता है। लेकिन अब समझिए, जो डिबेंचर होल्डर है, डिबेंचर होल्डर मतलब जिन्होंने कंपनी में पैसा इन्वेस्ट किया है, वो कब अपने डिबेंचर को शेयर्स में कन्वर्ट करेंगे? वो तब कन्वर्ट करेंगे जब कंपनी बहुत ज्यादा हाईली प्रॉफिटेबल हो और आगे आने वाले समय में उस कंपनी का जो शेयर का दाम हो वो ऊपर बढ़ जाए। मतलब कंपनी की बैलेंस शीट बहुत अच्छी है, कंपनी का बनाया गया प्रोडक्ट मार्केट में बहुत बिक रहा है, आगे आने वाले समय में कंपनी के शेयर्स के दाम बहुत ज्यादा उठने के चांसेस हैं, तो ही कोई Investor अपने debtinstruments को शेयर्स में कन्वर्ट करेगा, नहीं तो वो नहीं कन्वर्ट करेगा। मान लो वही कंपनी की एक वीक बैलेंस शीट चल रही है, उसके शेयर्स उठने की कोई चांस नहीं है, उसके ऊपर उधार बहुत ज्यादा है, तो ऐसे केस में वो जो डिबेंचर होल्डर होगा, जो Investor होगा, वो बोलेगा भैया मेरा पैसा वापस कर दो, मुझे अपने OFCDs को इक्विटी में नहीं बदलना है। ये सिंपल लॉजिक है। तो ओवरऑल OFCD को इक्विटी में बदलना है, ये ताकत किसके पास है? तो Investor के पास है। Investor का पैसा है, वो चाहे तो अपना उधार वापस ले ले, वो चाहे तो उसको इक्विटी में कन्वर्ट कर दे। अगर Investor चाह रहा है कि मेरा शेयर इक्विटी में कन्वर्ट हो जाए, तो उस डेप्ट के बदले में कितनी इक्विटी मिलेगी ये कंपनी डिसाइड करेगी। ठीक है, प्रॉपर नेगोशिएशन चलते हैं, कंपनी डिसाइड होता है। ऑब्वियसली बात है, कंपनी प्रॉफिटेबल है, उसके प्रोडक्ट्स बिक रहे हैं, आगे आने समय में उसके शेयर के प्राइस के दाम बढ़ेंगे तो ही इक्विटी में कन्वर्ट करवाते हैं इन्वेस्टर्स, नहीं तो नहीं कन्वर्ट करवाते हैं। तो ये है OFCD, सिंपल भाषा में आपको ये समझाना था। बहुत से एग्जाम्पल्स दे रखे हैं, एग्जाम्पल समझने की जरूरत नहीं, उतना डिटेल में घुसने की जरूरत नहीं, जितना इंपॉर्टेंट था सब बता दिया। Thank you for watching, have a great day. Video पे ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए और हो सके दोस्तों तो ज्वाइन बटन दबाएं, आपके ज्वाइन बटन दबाने से काफी हेल्प मिलती है। तो please press the join button. Instagram पे आप चाहें तो फॉलो कर सकते हैं, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, हर चीज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। Good bye.